हेलो फ्रेंट्स बेल्काम टो बैक माई यूट्व चैनल और आज जो हम आपको वीडियो में बताएंगे कि बोपार एका शिंगल फेश स्टार्टर होता है उसकी नोगवेल्ट को एल है आप कैसे चेंज कर सकते हैं वह हम इस वीडियो में आज आपको बताएंगे और जो इसकी नोडिफिकेशन आती रही तो फिडियो शुरू करते हैं आपके मालिज आपका नोगवेल्ट को खराब हो चका है स्टार्टर का आप कैसे उसको चेंज कर सकते हैं वह हम इस वीडियो में व्कुल आएंगे आपने स्टार्टर है वो नीचे उतार लेना है पहले तो उ चीन ले उसकी स्टार्टर की लैडा खूलना चाहते हैं विए क्रदेश न्हीं तो आप अधर्वाइस समय से सकते हैं कोancing से को दिखकत वाली बात नहीं होती आपने चार नट दिये होते हैं चारो नट आपने पहले खोल लेने है बेस के चारो नट और उसके बाद आपने बेस में ओवल्ट को एलाबो चेंज करने है जान रखे कि वाहर को आपके इसका से टकना लगे दीरे से खोलना है आपने चारोनट खोल कर बेस को उल्टा करना है आप वीडियो में दखाएंगे आपको बेस के चारोनट खोल लिए उसके बाद आपने चारोनट निकाल लेने है उसके बाद आपने बेस को उल्टा करना है देख सकते हैं जैसे हमने किया बेस को उल्टा अगर आप इसकी सारी खोलेंगे तो आपको वायरिंग में डिक्कत होगी तो इसलिए आपने बेस को लटा करना है उसके बाद इसके बेस के नीचे भी चार नट दिये होते हैं प्लेट लगी होती है जो मैगनेट को पगड़का रखती है इस प्लेट पे चार नट दिये होते हैं आपने चारो नट जमने का कारण यह होता है कि कई बर हम मोटर यह तनी बार चालू करते हैं वो मेगनेट है वो जम जाता है लेकिन अगर आप नो वोल्ट कोई चेंज करें तो आपने इसको साफ जूरूर करना है इसको साफ करने पर यह होता है कि अब आप कई बर ऐसा होता है कि लाल बटन से ब वो डालनी है नो वर्ट अगर आप चाहें तो उसकी वाइरिंग खोल भी सकते हैं लेकिन हमने वाइरिंग इसलिए नहीं खूली कि यूरा आपको वीडियो में डिक करना हो बाद में हम आपको दखाएंगे कि वाइरिंग कैसे होती है अगर आप भी चाहें तो आप उसकी पहले फिट कर लें उसके वाद इसकी प्लेट के हैं वह चारो इनट आपने लगा देना है बहां जहां पर ऑसुनो वर्ट कोईल की वाइर लगी होगी आप ने इसपर लगा देना है एक वाय तो हम आपको बता दें इसकी ले पर लगी होती है और ले से ले इसको ट्रिप मर रवाती है के यहां पर इसकी ऊथों करतने और उसकी में पर लगी होती है अगर आप पहले खूलना चाहते है तो पहले भी इसके खूल कवा साथ ही रहने हैं उसके वाद यहां पर इसकी विरण corrections कर दें आपने चारुनाट आपसे से टाइट करने हैं मैगनेट वाली प्लेट के होते हैं जो इसके चारुनाट आपने टाइट करने हैं इसकी प्लेट के चारुनाट आपने टाइट करने हैं देख लिए जैसे हमने किया है उसके बाद आपने बेस है वो स्टार्टर में फिट करना है आपने सभी काम पूरे द्यान से करना है कहें कोई वायर आपसे निकलना जाए इस थोड़ा सा आप तेजी मत करें इसको दीमे करें तो आपके लिए इससा होगा देख सकते हैं दो वोल्ट कोईल की दो वायर आ चुकी हैं और एक तो यहां पर देख सकते हैं पहले लगी हुई है यह नो वोल्ट कोईल की वायर आपने इसको उतार लेना है यह मेन पर लगी होती है जो स्टार्टर में करंट आता है वहां पर हमने पहले भी आपको बताया थ इसके बाद आपने इसको ऐसे कस देना है असे से और इसके बाद दुसरी नो वर्ट कोईल की वायर होती है वो अपने रले पर लगानी है रले ही नो वर्ट कोईल से ट्रिप मरवाती है अपने अपने इसके बाद इसके चारू नट है वो लगा लेने है और चारू नट लगाने के लिए आप एक बाहर पर एक नट को ऐसे फिट करकर उसको नीचे लगा सकते है तो नहीं तो अधर बाद इसका जो कनेक्शन होता है वो थोड और अब हम इसने आमने इसकी वैरिंग कर दी है यालो पर यालो और रेड़ पर रेड़ बल्यू पर बल्यू लगा दिया उसमें इंपट वाइरिंग भी लगा दिया अब हम आपको दखाएंगे कि चालू करकर मोटर कैसे यह देख सकते हैं आप मोटर चालू हो गई है तेरा एक्सपेंट्स वीडियो सी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राब कीजिए